जय माता दी, AKS में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में बात करेंगे tower speakers के बारे में, जो कि आप खरीद सकते हो अगर आपका बजट है रुपये सात हज़ार से लेके दस हज़ार तक का। और बेसिकली हम tower speakers क्यों लेते हैं, क्योंकि जगह कम लगती है और दूसरी इसमें बूम बूम साउंड मिलती है, boom boom bass, boom boom sound, इसलिए हम tower speakers बेसिकली पसंद करते हैं। और कोई और कारण होगा तो आप मत लेना, ठीक है, ये है कारण। तो अगर tower speakers के बारे में आप जानते हो तो आपके जहन में एक नाम जरूर आएगा, t60x, सबसे पहले वही आता है, क्योंकि जो लोग t60x को यूज़ किए हैं वो जानते हैं किस तरह की साउंड है, और मैं गलत नहीं बोल रहा, ये वो लोग जानते हैं। बट कुछ लोग आपको बोलेंगे कि यार इसकी साउंड ऐसी है वैसी है, हो सकता है उनकी पसंद अलग है, मेरी पसंद अलग है। t60x normally बिकता था एट ट्रिपल नाइन पे सेल के टाइम पे, बट इस सेल में पता नहीं क्या हुआ, अभी तक प्राइसेस आए नहीं है। बट अगर प्राइसेस आए इस बार तो लगता नहीं है कि एट ट्रिपल नाइन आएंगे, आएंगे तो ट्रिपल नाइन जीरो आएंगे, दस हज़ार के आसपास का आएगा। ये सिस्टम है 110 वाट आउटपुट के साथ, कंपनी बताती है, बट मैंने व्हाट्स इनसाइड में आपको दिखाई हुई है कि क्या क्या आउटपुट लिखा हुआ है स्पीकर्स और वूफर में। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो व्हाट्स इनसाइड वीडियो देख सकते हो इस t60x का। यहाँ पे मिलता है आपको 8 इंच का सबवूफर, ओके, दो 8 इंच के सबवूफर्स मिलते हैं। स्पीकर्स पता है कितने, 4 स्पीकर्स है, वो भी 4 इंचेस के, जिससे आपको बेहतर वोकल्स क्लैरिटी मिल सके और काफ़ी तगड़ी लाउडनेस मिल सके। यहाँ पे 1 इंचेस का सिल्क डोम ट्वीटर का इस्तेमाल किया गया है, जिससे आपको झनकार जो है ना वो बेहतर मिले, और हाँ बेहतर मिलती भी है इस सिस्टम में। काफ़ी अच्छी साउंड है, लाउडनेस तो तगड़ी है। अगर पार्टी भी कर रहे हैं ना तो साढ़े तीन सौ चार सौ स्क्वायर फीट रूम कुछ नहीं है इसके सामने, आराम से बजेगा और मस्त बजेगा, बेस भी लगेगी ना एकदम। जितने दूर जाओगे उतनी अच्छी समझ में आती है साउंड इसकी, उतनी क्लैरिटी बढ़ती जाएगी जितना दूर रहोगे सिस्टम से। और लो वॉल्यूम पे भी आप इसको चला सकते हो, हालांकि लो वॉल्यूम पे वो मज़ा नहीं आता, थोड़ा सा हाई करो ना तब अच्छा लगता है ये सिस्टम सुनने में। इस सिस्टम में क्या क्या है मैं बता दूं, ब्लूटूथ है 4.0, ऑक्सिलरी का इनपुट, यूएसबी का इनपुट, साथ में आपको मिलता है ऑप्टिकल का इनपुट। यहाँ पे H D M I A R C नहीं मिलता है क्योंकि ये सिस्टम थोड़ा पुराना है, करीब दो ढाई साल तो शायद हो ही गए इस सिस्टम को, इसलिए यहाँ पे आपको H D M I A R C का सपोर्ट नहीं मिलता है। यहाँ पे आपको मिलता है बेनिफिट वायरलेस माइक का, जो कि नॉर्मल इस रेंज में किसी भी सिस्टम्स में जल्दी आते नहीं है। एक Philips S P A nine zero eight zero B में आता है, बट इसमें नहीं आता है, और सॉरी इसमें आता है और किसी में नहीं आता है। तो इस सिस्टम की जो स्पेसिफिकेशन है ना वो कमाल की है, और कमाल की साउंड भी है सिस्टम की। अगर पार्टी के लवर हो तो लाउड म्यूजिक पसंद है, बेस ज़्यादा चाहिए तो ये सिस्टम काफ़ी कमाल का है। बट अगर आप मुझसे पूछो कि यार बजट है दस हज़ार रुपये से और t60x नहीं लेना चाहता, कोई और ऑप्शन है क्या, तो ऑप्शन है। अभी एक तगड़ा वाला डील आया blaupunkt की तरफ से ts 200 का, ये ट्रिपल नाइन जीरो पे बिक रहा है, दस हज़ार रुपये से बिक रहा है। इसकी खासियत है, यहाँ पे आपको मिलता है 10 इंच का सबवूफर, 200 वाट टोटल आउटपुट, 3 इंच के स्पीकर्स, 1 इंच के silk dome tweeters. Okay, but हाँ एक चीज़ ध्यान रखना, F&D बोल रहे हैं क्या 110 वाट, Blaupunkt क्या बोले 200 वाट। यार दोनों कंपनीज की जो रेटिंग्स है ना, मतलब वो अलग अलग है यार, वो किस तरह से पता नहीं कैसे करते हैं, but 200 watt is not, मतलब हमेशा ज़्यादा नहीं होती है, ऐसा है। तो आपको लाउडनेस इस सिस्टम में उतनी तगड़ी नहीं मिलेगी, लाउडनेस हल कम रहेगी थोड़ी सी, बट हाँ यहाँ पे जो क्लैरिटी मिलेगी वो आपको वोकल्स की बेहतर लगेगी सुन के, क्योंकि वोकल्स जो है ना वो काफ़ी स्मूथ आते हैं Blaupunkt में। मैंने टी एस वन हंड्रेड में चेक किया था तो सेम 200 में भी सेम उसी तरह का सिस्टम है, तो यहाँ पे भी सेम उसी तरह की साउंड आपको मिलने वाली है। 10 इंचेस की जो सब वूफर है काफ़ी बढ़िया साउंड प्रोड्यूस करने वाले हैं, बट हाँ लाउडनेस के मामले में दिक्कत है, ठीक है। और रिव्यूज़ भी पढ़े तो रिव्यूज़ में भी सेम वही बात ही बोली हुई है। इस सिस्टम में खास चीज़ H D M I R C का सपोर्ट, क्योंकि नया सिस्टम है और आपको H D M I R C का सपोर्ट मिल जाता है, और ब्लूटूथ यू एस बी मिलता है, ऑक्सिलरी का सपोर्ट है। यहाँ पे एक चीज़ और है, यहाँ पे वायर्ड माइक मिलता है, नॉट वायरलेस, वायरलेस माइक नहीं मिलेगा, वायर्ड माइक मिलेगा, बट सुना क्वालिटी अच्छी है इसकी। और एक चीज़, और एक चीज़ आप ऊपर की तरफ देख सकते हो, जो पैनल है ना वहाँ पे वॉल्यूम नॉब, यूएसबी का सपोर्ट, वायर्ड माइक लगाने की जगह स्विचेस दिए गए हैं, बट काफ़ी गंदी डिज़ाइन है यार, यहाँ पे काफ़ी धूल जमने वाली है। अगर एसी में रहते हैं तो ठीक है, बट अगर मेरे जैसे नॉर्मल रूम में रहते हैं तो काफ़ी दिक्कत होगी, धूल जमेगी जमेगी जमेगी, कुछ साल बाद आपको लगेगा यार कि ये स्विच काम नहीं कर रहा, वो स्विच काम नहीं कर रहा। तो ये डिज़ाइन वैसे कुछ खास नहीं है, बट अगर आपका बजट है रुपीज़ आठ हज़ार के आसपास तो आप कौन सा सिस्टम लोगे। यहाँ पे देखो काफ़ी सिस्टम्स है, F N D का टी थर्टी फाइव एक्स आपको मिल जाएगा, उसकी भी काफ़ी रिव्यूज़ अच्छी है, वो भी आप एक बार चूज़ कर सकते हो। साथ में आपको फिलिप्स का एक सिस्टम भी आता है, ऊपर से ऑस्कर का one double six double zero भी आता है, बट ऑस्कर वाला उतना खास नहीं है, मैं आपको रिकमेंड नहीं कर सकता ऑस्कर वाला लेने के लिए। तो एक और सिस्टम आया Thomson की तरफ से, टी एस पी टेन बोल के आता है, दो कलर्स में आते हैं, ब्लैक और ब्राउन में, आपको जो पसंद है वो ले सकते हैं। इसमें आपको 100 वाट का आउटपुट मिलता है, साथ में यहाँ पे आपको 8 इंचेस का सबवूफर लगाए गए हैं, दो, अ, तीन इंचेस के स्पीकर्स लगाए गए हैं और दो एक इंचेस के ट्विटर्स लगाए गए, सिल्क डोम ट्विटर्स है। और इनपुट की बात करें तो इनपुट में आपको यहाँ पे मिलता है सिर्फ ब्लूटूथ, यूएसबी और ऑक्सिलरी, ना ही यहाँ पे आपको ऑप्टिकल का सपोर्ट मिलेगा और ना ही H D M I A R C का। तो अगर इन दोनों में से कोई भी आपको चाहिए तो ये सिस्टम मत परचेस करिएगा, ठीक है। और यहाँ पे और यहाँ पे एक चीज़ आप देखोगे ऊपर की तरफ, अगर पैनल को देखते हो तो पैनल को देख के क्या लगता है यार, मतलब अभी जो दिखाया ना टी, अ, ब्लो, Blaupunkt का T S two hundred, same panel है यार, सेम कंपनी में बना रहे हैं, लग रहा है बस नाम अलग अलग दे रहे हैं। Blaupunkt कोई लिख रहा है, कोई लिख रहा है Thomson. यार अजीब कहानी है यार इन लोगों की यार। सेम वही यूएसबी का पोर्ट, सेम वही माइक का सपोर्ट, सेम वही नॉब, सेम वही स्विचेस। यहाँ पे आपको वायरलेस माइक नहीं मिलता है, यहाँ पे वायर्ड माइक का सपोर्ट मिलता है। तो आप चेक कर लेना, अगर आपको लगता है कि ये सिस्टम आपके लिए अच्छा है तो आप इस सिस्टम को लेना, नहीं तो बट अगर आपका बजट है रुपये सात हज़ार के आसपास तो कौन सा सिस्टम ले।
एक सिस्टम आता है OBAGE की तरफ से जिसका मॉडल नंबर है D T two six zero five और इसके काफ़ी अच्छे रिव्यूज़ हैं, मैं ही सिर्फ नहीं बोलता, काफ़ी रिव्यूज़ भी अच्छे हैं। रिव्यूज़ अच्छे होने का कारण ये है कि जो लोग इस सिस्टम को खरीदते हैं उनको पता होता है कि कॉस्ट किस तरह के सिस्टम को ले रहे हैं, क्योंकि इन्होंने साफ साफ अपने साइट्स पे लिखा हुआ रहता है कि ये जो सिस्टम है वो लाउड म्यूज़िक लिसनर्स के लिए नहीं है। अगर लाउड म्यूज़िक पसंद है तो आप इस सिस्टम को मत लो, क्योंकि यहाँ पे लाउडनेस उतनी नहीं है। यहाँ पे आपको वायर्ड माइक का सपोर्ट भी नहीं मिलता। यहाँ पे आप इसको इंडोर यूज़ कर सकते हो, आउटडोर में यूज़ करने लायक नहीं है। और ये सारी चीज़ें लिखी हुई है। इस सिस्टम में खास क्या है बताऊँ, ये सिस्टम में आपको मिलता है साढ़े छः इंच का सबवूफर, सुनने में लगता है साढ़े छः इंच का सबवूफर। स्पीकर्स मिलते हैं तीन इंचेस के चार, वोकल्स क्लैरिटी के लिए बेहतर मिलती है यहाँ पे। उसके बाद ट्वीटर्स जो मिलते हैं वो ढाई इंचेस के ट्वीटर्स लगाए हैं, जिससे जो क्लैरिटी मिलती है ना झनकार की, वो भी काफ़ी तगड़ी मिलती है। इंस्ट्रूमेंट्स की आवाज़ काफ़ी अच्छी आती है। हंड्रेड वाट्स आउटपुट है इस सिस्टम का। और एक चीज़ है यहाँ पे ना, जो लो बेस है, मतलब जो हम लोग फील करते हैं ना, उसको थोड़ा सा बूस्ट करके रखा गया है, जिससे आप अगर लो वॉल्यूम पे भी सुनो, रात को अगर दिक्कत हो रही है हाई वॉल्यूम पे सुनने पे, तो लो वॉल्यूम पे भी आपको बेस का मज़ा मिल सके। ये सिस्टम थोड़ा बेस बूस्टेड आता है, अगर बेस के लवर हो तो ये सिस्टम आपके लिए है। और बेसिकली यहाँ पे क्वालिटी पे ध्यान दिया गया है क्वांटिटी के जगह पे, जिसके लिए सिर्फ साढ़े छः इंच का सबवूफर का इस्तेमाल किया गया, ना ही आठ इंच का सबवूफर लगाया गया। बट साढ़े छः इंच का सबवूफर काफ़ी अच्छा बेस प्रोड्यूस करता है। और अगर देखो, मतलब रूम में अगर आप हमेशा लाउड सुनते हो और ज़्यादा लाउड सिस्टम चाहिए तो ये सिस्टम मत लेना। अगर आप बेसिकली रूम में हो, नॉर्मल जैसे एक साउंड सुनते हो हमेशा, जैसे हल्का सा साउंड सुनना चाहते हो जिसमें आपको हर एक चीज़ का मज़ा मिले, इंस्ट्रूमेंट्स भी अच्छे आए, वोकल्स क्लैरिटी भी मिले और बेस फील होने वाली बेस भी तगड़ी मिले, तो ये सिस्टम आपके लिए है। तो आप ये सिस्टम को चूज़ कर सकते हो। और बेसिकली हम लोग जितने भी हैं ना, ये हम लोग कभी भी देखना, आप गौर करना, आप अपना सिस्टम भी चूज़ कर देखना कि आप ज़्यादातर हाई वॉल्यूम पे नहीं सुनते हो। कोई भी सिस्टम हो, कितना भी हाई, कितने भी तगड़ा, कितने भी प्राइस पे दे के लिया हो, आप हाई वॉल्यूम पे नहीं सुनते होगे। तो लो वॉल्यूम पे अगर सुन रहे हो तो ये सिस्टम काफ़ी अच्छा है, सात हज़ार रुपये में आता है। बट वायर्ड माइक नहीं है यार, ये थोड़ी सी दिक्कत है। यहाँ पे आपको ना ही एच डी एम आई का आर्क का सपोर्ट मिलता है, ना ही आपको ऑप्टिकल का इनपुट मिलता है। यहाँ पे मिलता है ब्लूटूथ, ऑक्सिलरी, यू एस बी, ये सारी चीज़ें आपको मिलते हैं। बेसिक वाले जो है ना सब मिलते हैं, हाई एंड वाले कुछ नहीं मिलते हैं। ठीक है, तो आप एक बार चेक कर लेना, अगर आपको इस तरह की साउंड की रिक्वायरमेंट है तो आप ये OBAGE वाला लेना। अगर आपको हाई लाउडनेस, हाई बेस सब कुछ चाहिए तो t60x बेटर है। बट आपको वोकल से क्लैरिटी स्मूथ चाहिए थोड़ा सा और लाउडनेस पे एडजस्ट कर सकते हो तो blaupunkt का ts 200 भी ले सकते हो अगर बजट है तो।
तो ये सारे tower speakers हैं जो कि आप कंसिडर कर सकते हो अगर आपका बजट है रुपये सात हज़ार के आसपास और दस हज़ार के बीच में तो। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को जो है लाइक करके जाइएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय माता दी।